जहन आईए आज हम इंडियन पॉलिटी के एक नए टॉपिक एक नए चेप्टर को हम आज स्टार्ट करेंगे जैसा आप लोग ने टाइटल में देख लिया आज हम लोग पढ़ेंगे इस्टैबलिश्मेंट ओफ एन एच आर सी नेशनल हुमेन राइट कमीशन ठीक है भारत में युमेन राइट कमीशन का गठन जो है उनिस सो तिरानवे के पात किया गया ठीक है आप इसके टाइटल से ही अगर समझने का प्रयास करें तो नेशनल मतलब रास्त्री मतलब आज अ मतलब मनुस्य जो इस देश के सिटीजन है ऐसे तो भारत इतना कैसे थे ने कि पौरानी काल से ही और आदी काल से ही भारत में जो है अगर आप जहन सम्टरदाए बगेरा के बात करोगे या फिर मतलब एक समानने से बगती है कि हम लोग ने पत्थरों और मूर्तियों का भी तो उनमें भी मतलब एक ऐसा लिविंग एंटिटी के तौर पे मतलब एक कह सकते हैं कि लिभिंग हो या नौल लिविंग ठिंग सो बट हम लोग जो है सभी को एज एकवली रिस्पेक्ट देते हैं पौसुपक्छियों को भी जानवरों को भी नदी नालाओं को भी हमने मा क कि संग्यादी हैं ब्रिक्षों की तो उसी में कहा गया है कि नेशनल हुमेन राइट कमिशन किस प्रकार से जो है पूरे के पूरे भारत की जो सिटीजिन है और साथ साथ कुछ ऐसे एलियंस भी एलियंस इंदिशन की फॉरें नाक्रिक ठीक है उनके भी मानवता की और पूर कि पूरे कह सकते हैं कि नेशनल लेवल पर कारे करते हैं इसी के साथ साथ स्टेट लेवल पर भी स्टेट हुमेन राइट कमिशन होता है जो कि उसका जुरिडिक्शन उसके स्टेट के अंतरगती होता है इस्टैट के लिए अब इसका इस्टैबलिस्मेंट कब हुआ ठीक है इसके objectives क्या है, इनके बारे में जानेंगे, ऐसे अगर आप Indian Constitution को देखेंगे, तो इसमें हमें already कई एक ऐसे fundamental right, basic right, मौलीक अधिकार भी हम लोग कहते हैं, जो कि हमें already सम्मिधान के द्वारा प्राप्त है, और इसके साथ-साथ under Article 32, जिससे Soul of the Indian Constitution, डॉक्टर अमेटकर के उसके द्वारा constitutional remedies का भी प्राप्तान है, कि इस एनीवान ट्राइट वाइलेट यूर फंडमेंटल राइट, और फंडमेंटल राइट, इसके द्वारा प्राइट, प्रॉल्दान है, कि अवार्ण रॉड्टार अधिकार यूर्ण रॉन रिक्टियू अगर्टी तो द्रॉ किसी भी स्टेट के बेंग से स्टेट के और्गनाईजेशन से एड मौलीक अधिकारों की हानन होने से सुप्रीम कौट और हाइब कोट बचाती है लेकि ठेक इसके बाप जूद भी आप कई बारा ऐसे के से सुनते होंगे कि कश्टेडियर टेथ हो जाता है बतलब प्लियस कि उसको गिरफतार करके ले जाते हैं उसे बहुत पीठती उड़ती है तो उसको टेट हो मतलब उसकी मिर्ति हो जाती है उसी कस्टडी में पुलीस की कस्टडी में लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए क्योंकि एक्सक्यूटीब बिंग का यह अधिकार नहीं है डंड देने का डंड तो वही देंगे जो नहा इधीस होंगे और वह भी देंगे पूरे के पूरे इविडेंस का जाच प्रताल करने के बाद ठीक है प्रमान को देखने के बाद और जब तक वह दोसी सिद्ध नहीं होता तब तो उसी डंड भी नहीं दिया जा सकता और डंड भी देने का अब्धान है उस अनुसार उतनी सालों का ही उसे सजा होगा ना उसे कम ना उसे अधिक और यह कौन दिर नहीं लेगा यह लेगे देश की जो नियाई धीस है यह सरवुच्छी नियाले हो हाई कोड़ो सुप्रीम कोड़ो या फिर सेशन कोड़ो कोई भी मतलो यह काम जो है तो खेर देखो फिर मुंबई बगेरा में भी आप देखोगे तो स्कॉइट टीम का गठन किया जाता है ठीक है जो कि कोई ऐसे क्रिमनल देखो को जुडिसरी का भी लूफोल्स भी हो सकता है देखो सब के अपने अपने तर्क होते हैं पॉइंट अभ्यू रखने का कि जु जो है गाड़ी जैसे प्लटती है यूपी में वो होता है लेकिन जो एक इनोसेंट पिपूल है जो एक नौर्मल देखती है उसे भी कभी कभी पूलीस देखो अपना बरदी का ग्लेमर बरदी का रुतवा दिखा कि उसे ग्रपतार कर लीती है मतलब उस पर देखो हंटर चल अगर कोई क्राइम भी किया है तो उसे कानून जो बिधी है जो लाव है नयाई पालिका की द्वारा ठीक है कानून का अनुसरन करते हुए उसे डंडित करने का प्राप्धान है इस डाट के लिए तो अब हम लोग इनके थोड़ा जो हमने हाँ एक नोट लिखा है इसके माद हमसे जानेंगे इस्टैब्लिस्मेंट ओफ एन एच आर्सी नेशनल हुमेन राट्स कमिशन को क्यों इस्टैब्लिस किया गया था पहले यह जान लिए एक सैचुरेटरी बाट इस बात को ध्यान रखें यह एक सैचुरेटरी बाड़ी कई वार जो है यूपीसी के प्रारम्भी परिक्षा में कुछ स्टेट्मेंट दिये रहते हैं तो यह कंफ्यूज करने के लिए कभी लिग दिया जाता है इटीजे सैचुरेटरी बाड़ी और किसी किसी स्टेट्मे थीच टीक है इस्टैबलेसें 1993 उइस सथाफना की गई है ठीक है बाइव लिगसलीशन अव परलेमेंट क्यों कि अ निशनल लीबल पर है ठीक है तो इसे पार्लेमेंट के द्वारा ही इनेक्ट किया गया ठीक है protection of human rights act 1993 के द्वारा ठीक है और यह 2006 में इसमें एक बार संसोधन भी लाया गया है किलियर हो गया आगे है मैं पहले ही बताया कि बाच डॉक औफ युमेन राइट्स इंडिया इंडिया में यह मौली कदिकारों का वाच डॉक के तौर पर यह कारे करते हैं ठीक है रिलेटिंग टू लाइफ मतलब किसी की जान ना जाए जान किस रुक्षा हो ठीक है तमाम अधिकारों की आप अप अप एक्षा कर सकते हैं और बात कर सकते हैं तो कहने कर मतलब है कि सरकार किसी के भी life का मतलत किसी को भी ऐसा इन फाजेपि चड़ा दी नहीं वह फाजी पर तभी चड़हेंगी capital punishment तभी दिया जाएगा जब वह सुप्रीम कोड या हाई कोड जो भी रूल अफ लौव है न्याइधीस का या भारत का और न्याइधीस के द्वारा वजज्मेंट सुनाए जाएगा ना कि सरकार के द्वारा ठीक है तो लाइफ की लिविटी की उसके स्वथनतरदा की ऐसा नहीं कि किसी को भी कभी भी डिटेन कर लो किसी को भी कभी भी डीक कर लो नहीं आपको बगाएधा अरेस्ट व명이ररेंट दिखाना हुआ फिच ग्राउंड पया पर पर फैरस्ट कर रहे है 24 गंड़ा के अंदर आपको magistrate के सामने पीश करना होगा इसके साथ-साथ उसे यह बताना होगा कि किस आधार पर आपको गिरप्तार किया गया है इसके साथ-साथ उन्हें जो है बकील रखने के लिए जो है और अपने बकील से मिलने के लिए उसे चूप दे सकते हैं हां कुछ रेरस्ट और रेर केसे में जो प्रिवेंटिव डिटेंशन होता है हाउस एरेस्ट होते हैं तो उसमें जो है वह अभी तीन महनों के लिए सदा के लिए नहीं उसे डिटेंट कर सकते हैं ठीक है लेकिन सबसे बड़ी बात है जो जेनरल सरकमिस्टांस होते हैं वो तो डिटे को अगर कोई क्राइम करता है उसे अगर पुलिस पकड़ती है तो यह नियम अपनाए चाहिए यह हमारे विधिया और संभिधान में बढ़नेत है इस्टाइट के लिए आगे है एक्वैलिटी उसकी समानता की रक्षा उसकी डिग्निटी की रक्षा इन तमाम अधिकारों की र हो रहा इन प्रस्थीटियों में जो है यह यह वाच डॉक की तरह देख डॉक मतलब क्या होता है हम घर में उत्ता क्यों फालते है कि कोई भाई बाहर से आ जाए तो देखना भोक नहीं लगता है कोई अजनभी व्यक्ति आया और कोई अपना व्यक्ति आया तो नहीं से तो पूछी लाता है एक प्रकार से मतलब वाच डॉक की संग्या दी गई है मतलब मतलब निग्रानी रखना ऑप्चॉर्ब करते रहना मॉनीटरिंग करते रहना स्टैट के लिए सो अफ इंडिवेजवल ग्रांटीड इन इन कंस्टिटूशन और इंबडीड इन इंटरनेशनल कोविनेंट्स और इंफॉर्सिबल वाई देखो देखो बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं क्योंकि हमारे संविधान में नियम कानून है और सासा बहुत बार जो हैं इंटरनेशनल जो है कह सकते हैं कि एक्रिमेंट करते हैं ठीक है बहुत सारे जैसे वियना कॉन्वेंशन बग औरबोगों प्रताडित किया जाता है तों इन तमाहिं चीजे साथ लेवर बहुत बगलatro ऐसे बनते हैं ताकि जो काम लिया जाता है उसका घो बातास्ता बिरन है उसकी चैलरी है उसके जो चुट्टियां है या Training कि बहुत अईसे कदम जो की कि पूरे अन्य देस्टों के साथ कह सकते हैं कि सिब्लाइज्ट नेशन त्वारग अपनाएज और तमाम नियमों को कह सकते हैं यह प्रोफुगेट करने का परचार परशार करने का कारे करती है और कहती है कि यह यह देशों में इन इन चीजों से संबंधित इतने अच्छी कानून है भारत में भी ऐसे कानून होनी चाहिए स्टैक्ट के लिए सो और इंफोरसबल वाइक कोट और बहुत सारे तो मैंने मौलिक अधिकारों का बताएं दिया कि जो भारत में अल्रेडी संब्धान में दिया गया है उसका अगर हनोन होता है सटाएं लीत है और उस उसको जो है उस पर उचित करवाई करने का या फिर कह सकते हैं की कोट में ये जो भी हो अपने कि जो अधिकार है उस अनुसार जो है से रूल-अ-फलाव के कोर्डिंग जो है कोट में घसीटते हैं इनके कुछ अब्जेक्टीप्स के बारे में जान लेते हैं कि आखिर नेशनल हुमेन राइट्स कमीशन के अब्चेक्टिप्स क्या है उत्तेश के इसको कठन क्यों किया गया सबसे पहला इस टंधन इंस्टिउशनल एरिज्मेंट देखो जब तक कोई इंस्टिउशन को बनाया नहीं जाएगा जैसे अब रूल आफ लाव या लाव एन ओर्डर को मेंटेन करना है तो इसके लिए हमें पूलीस और फोर्स की आवशक्ता होती है बोर्डर के सेक्यूरिटी करना है तो बोर्डर की आवशक्ता होती है ठीक है तो वही कहा जा रहा है कि हागे अगर हमें जो है लोगों के हुमेन के अधिकारों का उनकी हुमेन राइड्स के मानव अधिकारों का जो है कह सकते हैं प्रोटेक्शन करना है उसे प्रोटेक्ट करना है तो बैसे इंस्टिउशन डेपलक्ट होन पुलिस के इंस्टीट्च नोह आर्मी की हो और जो भी एक समानिस्री और्गनाईजीशन Kayी ौश्यूटी और दिषयो कोई अंदिश्टी कोई भी इंस्टीट्च अन१कि और्फ से का सब्ध Şimdi ओड़ा है ठीक है उसकी जो बनावच होती है इस प्रकार से बनाए जाना चाहिए ताकि मानव के अधिकारों का हनन ना हो और अगर कभी-कभी ऐसे इस ते उत्पन हो जाती है कि मानव अधिकारों का हनन हो रहा है उस प्रस्थिती में जो है वह इस प्रकार से फ्रेंड करना चाहती है इस मैनेज में उसे एरेंज करना चाहती है ताकि मानव के कह सकते हैं कि अधिकारों के उलंगहन को और उस जिकाईतों का निप्टारा और उसे एड्रेस किया जा सकें दूसरा है लुक इंटू दा एलिगेशन अफ एक्सेस अन इंडिपेंडेंटी अप्टी कोब्मेंट इन मैनर टैक्ट उड अंडरलाइं दी कोब्मेंट इट्स कमिट्मेंट तो प्रोटेक्ट हुमेन राइट देखो सरकार का हम लोग या पूरे के पूरे इस्टेट अगर आप पॉलिटिकल थियोरी की बात करो हुए तो इस्टेट का इमर्जी कैसे होता है उस तेश उस टेरिट्री में रह रहे हैं लोगों की द्वारा ही तो और इस्टेट का फॉर्मेशन लोग क्यों करते हैं ताकि जो है इस्टेट उन्हें सिक्यूरिटी प्रभाइड करें ठीक है और साथ साथ पूरे एक कम्यूनिटी लेवल पे एक सिविल सुसाइटी के लेवल पे हम लोग बहु सारे और्गनाइजेशन को फॉर्म करते हैं अगर इस्टेट अपने आप में एक बड़ा और्गनाइजेशन है जिसका सबसे अधिक महत्प है क्योंकि हम उसे टित प्रुभाइड कराते हैं हम उसे कुछ पनिस्मेंट करने का भी अधिकार देते हैं लेकिन सबसे बड़ी चीज़ है कि क्या हो अगर इस्टेट जो प्रसिब जवाने लगती है तो इस प्रस्थिती से बचने के लिए मानमा अधिकार जो है आयोग का गठन किया आता है ताकि देखता है यह जो आयोग है या बारबर देखती रहती है कि भाई स्टेट के द्वारा करीं तो मानमा अधिकारों का हनंतों नहीं हो रहा है और सरकार उन अधिकारों का जो है पालन कर रही है या नहीं क्या सरकार जो नियम बनाए है उसे इनफोर्स कराने में सक्सेस्फुल हो रही है या नहीं तो वही कहा गया है कि कोई भी अगर सरकार के उपर ऐसा एलिगेशन लगता है कि आप एक्सेस यूजब फोर्स कर रहें देखते हो आपसा एक्ट के बारे में नौर्थ इस्ट में बहुत सारे इससे संबंदित कंट्रोवर्सी है राइस होता है फिर कई बार देखोगे आप लोग तो मैंने कस्टेडियल टेट की एक्जामपल दिया ह करें कया बार जो है कह सकते ने कि पूलिस की या फिर एक प्रकार से जो कर सकते हैं कि आर्मी पूलिश फोर्स इसंपनी वार प्सक्यास क्योंकर लोग लगाते रहते हैं क्योंकि ऐसा उनके बारे में कहा जाता है कि यह लोग जो है आम लोगों पर एक प्रकारस कह सकते हैं कि उत्पियुडन करते हैं लेकिन यह कभी-कभी बास्तविक्ता भी नहीं होती क्योंकि आप देखोगे कई वार जो होगा कि देश के विदेशी ऐसी कह सकते हैं कि एक एजंडा और प्रोपेगेंडा फैलाना चाहते है और देश में बित्रोग को जन्म देना चाहते हैं जो अनक स्लाइट मोगमेंट वगएरा आप देखोगे यह पूरे के पूरे वही चीज है जो कि विदेशी फंड के द्वारा और विदेशी इन्फूरेंस लोग होते हैं जो आर्मी के बारे में ऐसा प्रोपेगेंडा फैलात करते हैं ठीक है आर्मी बगेरा या पुलिस बगेरा का उदेश नहीं होता है लोगों की रक्षा लोगों की सुरक्षा करना हां कभी-कभी जो है ऐसी गल्तियां हो सकती है सबीसे हम लोग भी कह सकते हैं पूलीस वाले वी एक माना भी होते हैं इसमें कोई बड़ी चीज नह करते हैं लेकिन होता है हर देश में देखों इंटरनली डिस्टेपलाइज करने के लिए ऐसा प्रोपोगेंडा चलाए जाते हैं कोई बड़ी चीज नहीं है लेकिन सबसे बड़ी बात है कि ऐसा इसमें कहा जा रहा है कि किसी भी मैनर में स्टीट कभी वी क्योंकि स्टेट अपने आप में बहुत फावरफुल है ठीक है इसलिए बहुत सारे मौली कदिकारों का जो है हमें प्रकार से एक बंडल प्रदान किया गया सकते हैं कि संबिधान के द्वारा ठीक है कि कभी भी स्टेट एरबरेट्रेडी मैनर में किसी को गिरभतार ना करें किसी को पनिस न जो अल्रेडी इस दिशा में इस डिरेक्शन में लिए जा चुके हैं और वह डिरेक्शन हुआ क्या जो मौलिक अधिकारों का जो है एक प्रकार से और लोगों का जो मानव अधिकार है ठीक है उसकी रक्षा के प्रियास में उसकी सुरक्षा के प्रियास में जो कदम करती है यह मानव अधिकार जो कैसे राष्ट्री मानव अधिकार ठीक है आयोग ठीक है तो यह नेशनल हुमेन राइट कमिशन के बारे में पढ़ा कब इसके स्थापना की गई थी और इसके ऑप्रेक्टिप स्केर इसके आगे हम इनके जो है कह सकते हैं कंपोजीशन इस स्ट् it also press the wheel icon and if there were any queries comment suggestion advice you may comment in the comment box thank you once again have a great day you